Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Crypto market जो है वो बुल सीजन की तरफ आगे बढ़ती जा रही है। कहीं ना कहीं हम लोग यहाँ पे इंजॉय कर रहे हैं the current journey of the cryptocurrency market. But उसी के साथ साथ ये भी इंपॉर्टेंट है हम लोगों को जानने के लिए कि डाइवर्सिफिकेशन क्यों ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ ऐसे mid-cap क्रिप्टोज के बारे में भी बात करेंगे जिसकी बातें आज के टाइम में ज्यादा नहीं हो रही, but surely with a price pump यहाँ पे इनकी बातें जो है वो काफी होंगी। कौन कौन से वो क्रिप्टोज हैं उसको जानने के लिए वीडियो एकदम एंड तक जरूर देखिएगा। काफी ऐसे इसमें क्रिप्टोज ऐसे भी हैं जो थोड़ा यहाँ पे रिस्की हो सकते हैं, बट साइमल्टेनियसली यहाँ पे कुछ क्रिप्टोज ऐसे भी हैं जिन्होंने प्रीवियस बुल सीजन में काफी अच्छा परफॉर्म करा था। वेल, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं। कोई, कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए हैं, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। जहां पे हम बात करते हैं cryptocurrency मार्केट की, yes a person should be diversified. अब डाइवर्सिफिकेशन से क्या फायदा होता है, थोड़ा सा एग्जाम्पल यहां पे हम लेते हैं। हमारा जो कंप्लीट पोर्टफोलियो है यहाँ पे काफी ज्यादा क्रिप्टोज है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें vechain surely last 24 hours में it is up 30.8%। Neutron जिसके बारे में हम लोगों ने बीच में बात करी थी इज अप 23.2%। यहाँ पे हम लोग बात करें पाल की, it is up 16.7%, Mobi is up 22.3%। But ऐसा नहीं है कि सारे crypto जो है एक साइमल्टेनियसली यहाँ पे ग्रीन में हो। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें सुपर की, it is down 5.9% in the last 24 hours, Beam 5.7% down, डीसो 3.1% down, कॉकिनो 7.2% down. So yes, जहां पे हम ये एक मिक्स बैलेंस लेके चलते हैं अपने crypto पोर्टफोलियो का, वहां पे हमने ओवरऑल देखना है कि हमारा पूरा पोर्टफोलियो कैसे यहाँ पे परफॉर्म कर रहा है। And most probably than not अगर मार्केट वैसा ही बिहेव करती है जैसा हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं, वेल श्योरली आप लोग मार्केट से प्रॉफिट जरूर निकालोगे। बट मार्केट में प्रॉफिट निकालने के लिए आप लोगों ने एक चीज इंश्योर करनी है कि आपके पास क्वालिटी क्रिप्टोज होने चाहिए। कौन कौन से क्रिप्टोज आते हैं यहाँ पे एक मिड रेंज में। मिड रेंज से अगर हम लोग बात करें from rank number 20 to rank number 100, जिसमें काफी अच्छा Potential है, इसके बारे में बात करने के लिए चलते हैं एक बार कॉइन मार्केट कैप में, मार्केट का हाल देखते हैं एंड बात करते हैं रिगार्डिंग these amazing cryptos जो इस कैटेगरी में फॉल होते हैं। एंड यस, एक अच्छा Potential ये डेफिनेटली रखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने ओपन कर दिया कॉइन मार्केट कैप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is up 0.8%। Total market cap अगर हम Crypto मार्केट की बात करें that is 1.97 trillion dollars. ये नंबर जो है वो बढ़ता जा रहा है, which is a good sign for the cryptocurrency market. Dominance की बात करें, बीटीसी का dominance is 52.2%, ETH dominance is 17.4%। Halving जो है वो 61 डेज यहाँ पे दूर है। बिटकॉइन की अगर हम लोग करंटली बात करें 52,270 डॉलर्स, यहाँ पे हम लोग काफी नजदीक आ चुके हैं from its previous all time high. But simultaneously बात करें तो काफी mid-cap क्रिप्टोज है, इनफैक्ट काफी top altcoins है जिसमें आप लोग यहाँ पे अभी भी इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। For example the likes of Ethereum जो अभी तक उतना ज्यादा पंप नहीं हुआ है as you compare it to even Bitcoin. यहाँ पे अगर हम लोग बात करें the likes of XRP, the likes of ADA, AVAX, chain link, chain link in fact is one of the crypto जिससे मुझे काफी ज्यादा उम्मीद है in the upcoming bull season. Surely हमारा बाइंग प्राइस जो है वो काफी कम था फ्रॉम द करंट प्राइस, तो यहाँ पे हम और डीसीए नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें पोलका डॉट, पोलका डॉट 2.0 अब सामने आने वाला है, बहुत ज्यादा दूर नहीं है हम लोग फ्रॉम पोलका डॉट 2.0। काफी चीजें हैं जो यहाँ पे चेंज होगी। मैटिक फॉर एग्जाम्पल एक अच्छा crypto जिसके बारे में हम लोगों ने काफी बार बात करी। अगेन यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि मैटिक कब वन डॉलर के ऊपर पहुंचेगा एंड कब वो ब्रेक थ्रू करेगा अपना एक नया ऑल टाइम हाई। यहाँ पे आईसीपी भी एक अच्छा crypto है। बट जहां पे हम लोग बात करते हैं retail investors की, मोस्ट ऑफ द investors यहाँ पे मैक्सिमम जो उनके पोर्टफोलियो में क्रिप्टोज होते हैं वो होते हैं from rank number 20 to rank number 100। अब यहाँ पे काफी ज्यादा क्रिप्टोज आते हैं, मतलब ये एक ऐसी लिस्ट है जो खत्म नहीं हो सकती है। एंड हम इनके बारे में बात करें तो श्योरली हर crypto में कोई ना कोई एक ऐसी चीज है जिसकी वजह से वो crypto हमारे पास होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर हम लोग बात करें यूनिस्वैप की, यूनिस्वैप यहाँ पे हम बात करते हैं डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज की। अच्छा crypto है जहां पे हम लोगों को पता है कि bull run सामने आएगा, यहाँ पे वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज होगा। बट यहाँ पे कुछ ऐसे क्रिप्टोज भी हैं जिनकी तरफ हम ज्यादा देखते हैं। For example the likes of Optimism, for example the likes of Near Protocol, vechain. अब इनके बारे में एक एक करके बात करते हैं। चलिए हम यहाँ पे कुछ क्रिप्टोज को स्किप भी करेंगे। For example the likes of Sei, जो आज के टाइम में वन डॉलर को क्रॉस जरूर कर चुका है, बट यस उसको हम कवर नहीं करेंगे बिकॉज वो ऑलरेडी हम लोग यहाँ पे काफी बार कवर कर चुके हैं। For example the likes of Sui, जिसका टीवीएल वैल्यू यहाँ पे काफी ज्यादा इंक्रीज हो रहा है एंड यस एक अच्छा crypto है हमारे लिए। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें रेंडर को लेके, another good project in the cryptocurrency market. But इन सारे क्रिप्टोज के बारे में हर कोई बात करता है। कुछ ऐसे क्रिप्टोज भी हैं मार्केट में जिनके बारे में बहुत ही कम लोग बात करते हैं, आज उन क्रिप्टोज के बारे में बात करते हैं। सबसे पहला crypto यहाँ पे अगर हम लोग देखें that is arweave. arweave जो यहाँ पे काम करता है on storage, current price is eleven dollar sixty seven cent. The interesting part is कि यहाँ पे आप सर्कुलेशन सप्लाई देख सकते हो, 99.17% जो है मार्केट में सर्कुलेशन में। Previous all time high was ninety dollar ninety four cents. Yes, एक कंफ्यूजन जरूर चलता है जब भी हम स्टोरेज क्रिप्टोज की बात करते हैं, क्या हम आईसीपी में invest karein या हम फाइल कॉइन में invest karein या arweave में invest karein। वेल, अगर हम आईसीपी को साइड में रख देते हैं बिकॉज वो अलग Categories में भी आता है। The difference is between Filecoin and arweave, इन दोनों में पिक करना एक्चुअली में काफी ज्यादा सिंपल है बिकॉज जहां पे हम बात करते हैं टोकनॉमिक्स की, श्योरली arweave वहां पे एक अपर हैंड रखता है। जहां पे हम लोग बात करते हैं लोअर कैप crypto की, वहां पे भी arweave जो है एक अपर हैंड जरूर रखता है and that is one reason हम लोगों ने arweave को परचेज कर रखा है। यहाँ पे अगर हम नेक्स्ट crypto के बारे में बात करें इज आकाश नेटवर्क, जहां पे हम लोग देखते हैं आज के टाइम में डीपिन के नाम आप लोगों ने सुना होगा, जहां पे हम लोग बात करते हैं एआई crypto की। वेल, आकाश वहां पे काफी अच्छा परफॉर्म करता हुआ आ रहा है। यहाँ पे अगर हम लास्ट वन ईयर का भी डेटा देखते हैं तो it is phenomenally up 539%।
यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसके प्रीवियस ऑल टाइम हाई की, that was eight dollars and eight cents. काफी लोगों की माने तो ये अपना एक नया ऑल टाइम हाई मार्केट में बना सकता है in the upcoming bull season, and जिसमें क्वेश्चन जो है वो बहुत कम है। अब यहाँ पे नाम पढ़ के ये जरूर लगता है कि ये कोई इंडियन Crypto है, बट ये इंडियन Crypto नहीं है, and that is one thing which should be clear in your mind. आप लोग इसके बारे में जाके पढ़ सकते हो, इसकी वेबसाइट में जाके आप इसके बारे में और भी रिसर्च कर सकते हो। वेल, साथ ही आते हैं वन ऑफ द Crypto में जो आज के टाइम में काफी अच्छा यहाँ पे पंप दिखाया है जिसने, and yes we are talking about a blockchain जो यहाँ पे काम करता है ऑन सप्लाई चेन मैनेजमेंट। हम लोगों ने इसके बारे में काफी टाइम पहले भी बात करी थी, vechain कैसे एक अच्छा Crypto हो सकता है इन योर पोर्टफोलियो। या श्योरली काफी इसने फ्रस्ट्रेट करा अपने इन्वेस्टर्स को। जहां पे आप प्रीवियस एक साल का डेटा देखते हैं, इसने कुछ ज्यादा खास मूवमेंट यहाँ पे शो नहीं करी थी, but vechain again started to pump and people have again started to talk about it. Surely यहाँ पे जो क्रिप्टोस पंप हो रहे होते हैं उनके बारे में लोग बात करना ज्यादा पसंद करते हैं। करंटली आप 27.6% इन लास्ट वन डे। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें प्रीवियस ऑल टाइम हाई की, दैट वाज 27 सेंट्स। अभी भी काफी ज्यादा दूर है हम लोग प्रीवियस ऑल टाइम हाई से। क्या vechain अपना एक नया ऑल टाइम हाई बनाएगा? वेल, मैं यहाँ पे जरूर मानता हूं कि vechain अपना एक ऑल टाइम हाई बना सकता है, बट रीचिंग टू वन डॉलर कहीं ना कहीं क्वेश्चनेबल है। इनफैक्ट यहाँ पे अगर हम 50 सेंट्स की भी बात करें तो वो भी कहीं ना कहीं डाउट में आता है, बट Crypto मार्केट है, कुछ भी हो सकता है। सोच समझ के आप अपने टारगेट्स यहाँ पे डिसाइड करके चलें। हमारे अगर पर्सनली आप पूछेंगे तो vechain हम सेल ऑफ करना स्टार्ट करेंगे in the market as soon as it reaches somewhere around 35 cents. वहां से हम लोग सेलिंग करना स्टार्ट करेंगे। लेट अस सी कि कहां तक ये जाता है उसके आगे। एंड यस, एक अच्छा खासा बेनिफिट हम लोग यहाँ पे निकाल सकते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एल्गोरेंट की, अनदर Crypto जिसके बारे में बहुत कम लोग बात करते हैं, one of the good crypto in the cryptocurrency market. यहाँ पे आज के टाइम में इसका प्राइस चल रहा है अराउंड 19 सेंट्स। लास्ट वन ईयर की बात करें, हम लोगों ने इसको कवर करा काफी बार। यहाँ पे जब ये 9 सेंट्स के आसपास था, we started to talk about it and कैसी ये अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट हो सकती है। प्रीवियसली देखें तो काफी अच्छी रैली इसने दिखाई। आज के टाइम की भी बात करें तो ग्रोथ यहाँ पे नजर जरूर आती है, if not in terms of price, but यहाँ पे अगर हम डेवलपमेंट्स की बात करते हैं, यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं पार्टनरशिप्स की, सो श्योरली एल्गोरेंट जो है वो ये सारी चीजों में काम कर रहा है आज के टाइम में। प्रीवियसली इसने टच करा somewhere around three dollars and twenty eight cents, but वो था at the time of the launch. And at the time of the launch क्या होता है इसके बारे में हम लोगों ने काफी बार बात करी। Well, Algo is a good pick. हमारे पोर्टफोलियो में एल्गो काफी टाइम से पड़ा हुआ है, we are holding it and yes आगे जाके कब इसको सेल करना है दैट विल कंप्लीटली डिपेंड कि एल्गो यहाँ पे मूव करना कब स्टार्ट करता है। Well, coming on to the next project in layer 1 is Near Protocol. Near Protocol का करंट प्राइस थ्री डॉलर्स फोर्टी वन सेंट्स। अगर हम यहाँ पे चलें प्रीवियस बुल सीजन में तो ये प्राइस जो है वो काफी लुक्रेटिव लगता है। Many people wanted to buy Near Protocol जब प्रीवियसली इसने टच करा था समवेयर अराउंड ट्वेंटी डॉलर्स, एंड उसके पीछे दो रीजन थे।
सबसे पहला था इसका प्राइस प्रेडिक्शन जो मार्केट में फ्लोट हो रहा था of somewhere around fifty dollars. People wanted to buy Near protocol, एक नियर कंपटीशन इसको देख रहे थे टुवर्ड्स एथीरियम, एंड वो यहाँ पे प्ले आउट काफी अच्छे से हुआ फॉर नियर। यहाँ पे नियर जो है बियर सीजन में जब फॉल हुआ, people started to sell it, people started to panic sell it, and surely एक अच्छी खासी बाइंग अपॉर्चुनिटी जो है वो नियर में हम लोगों को मिली। हम लोगों ने भी नियर में इन्वेस्ट करा एंड आप लोगों के साथ भी शेयर करा। Well, current price of Near surely ऊपर लगता है अगर आप उसको कंपेयर करते हो इन लास्ट वन ईयर, जहां पे इसका प्राइस जो है वो काफी नीचे आया था। बट अगर आप यहाँ पे ओवरऑल देखते हो तो अभी भी काफी अपसाइड है जो नियर यहाँ पे कर सकता है। नियर प्रीवियसली फिफ्टी डॉलर्स नहीं पहुंचा था, नियर प्रीवियसली पहुंचा था somewhere around twenty dollars if I am not wrong, twenty dollars and forty two cents. आज के टाइम से भी काफी अपसाइड है। यस, नियर अपना एक नया ऑल टाइम हाई डेफिनेटली बना सकता है with the kind of things which are happening in Near. People will start to speak about it. In fact लोगों ने अभी से बात करना स्टार्ट कर दिया बिकॉज इसका प्राइस जो है that is up three times. यहाँ पे जब ये इसने अपना लो बनाया था वहां से ऊपर है आज के टाइम में, एंड श्योरली एक अपसाइड हम नियर में देखते जरूर है। वेल, यहाँ पे बात करें नेक्स्ट कौन सा crypto, जैसे आप सबको पता है one of the category I am very bullish about is the gaming cryptos. Gaming cryptos में एक crypto आता है which is there in gaming infrastructure, इसका नाम है beam. Beam के बारे में आपने ऑफ लेटली काफी चीजें जो है वो सुनी होंगी। यहाँ पे इसका प्राइस जो है वो टू सेंट्स के आसपास आज के टाइम में हमें मिलता है। लास्ट वन डे में definitely it is down four point seven one percent, but एक अपसाइड जो है वो beam में हम डेफिनेटली देखते हैं। प्रीवियस ऑल टाइम हाई की बात करें दैट वाज अराउंड थ्री सेंट्स जो इसने टच करा इन फरवरी 2024। एक ऐसा crypto जो यहाँ पे मेरिट सर्कल के नाम से पहले आता था उसका नाम जो है चेंज करके अब beam रख दिया गया। गेमिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं श्योरली वहां पे एक ज्यादा कॉन्फिडेंस हम लोगों को होता है जब हम गेमिंग कैटेगरी देखते हैं, बिकॉज जो क्रिप्टोज काम करते हैं ऑन दी गेम्स, पर्टिकुलरली खाली एक गेम या दो गेम में, वो डिपेंड करते हैं कि वो गेम जो है कितने लोग खेल रहे हैं, कितने लोग उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कितना वो गेम जो है वो फेमस हो रहा है। Whereas if we compare that to a gaming infrastructure project, well gaming infrastructure में कोई ऐसी लिमिटेशंस नहीं है। काफी गेम्स है जो यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे खेलते हैं, एंड यस उसी के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो काफी ज्यादा पंप भी होता है। If the gaming category grows, यहाँ पे गेमिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट काफी ज्यादा ग्रो हो सकते हैं। Another crypto in the gaming infrastructure is Immutable X. In fact यहाँ पे इम्यूटेबल एक्स सबसे बड़ा crypto है जहां पे हम बात करते हैं गेमिंग कैटेगरी की। Current price at three dollars and sixteen cents. Yes surely यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसके प्रीवियस ऑल टाइम हाई की, that was nine dollars and fifty cent जो इसने टच करा था इन 2021। प्रीवियस बुल सीजन जो है इम्यूटेबल एक्स देख चुका है। क्या आगे जाके इसमें कोई पंप हमें देखने को मिलेगा? वेल, जहां पे हम लोग बात करते हैं इम्यूटेबल एक्स की एंड जहां पे हम बात करते हैं beam की, एक्चुअली में एक ऐसी कैटेगरी में आते हैं जहां पे मैं थोड़ा ज्यादा टिल्टेड हूं and you might hear lot of good things regarding the gaming cryptos from me, but surely आप लोगों ने अपनी स्टडी करनी होती है। हर आदमी का अपना थॉट प्रोसेस होता है। मेरे पास कुछ ऐसी Categories है जिनके लिए I am very bullish on, and yes क्यों बुलिश हूं वो भी आपके साथ मैं शेयर करता रहता हूं। सो यस, इम्यूटेबल एक्स एक अच्छा बाय है, आज के टाइम में भी एक अच्छा बाय है। श्योरली यहाँ पे अगर हम डाउन साइड की बात करें तो बिटकॉइन अगर फॉल करता है तो ऑब्वियसली यहाँ पे सारे ऑल्ट कॉइन्स भी फॉल करेंगे। मार्केट में अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी, पंप भी मिलेगा, साथ ही साथ थोड़ी करेक्शंस भी आपको देखने को मिलेंगी and that is the time जब आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट Crypto की बात करें which is from layer two is Optimism. Optimism का current price is three dollars eighty six cent. Well, why do we pick OP ahead of Arbitrum? Arbitrum जो काफी अच्छा काम कर रहा है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। कहीं ना कहीं हम लोगों को भी ऐसा लग रहा है कि यार कोई मिस्टेक तो हम लोग नहीं कर रहे कि एक ही लॉट हमने आर्बिट्रम का अभी तक परचेज करा है। मार्च जो ऑलमोस्ट आने वाला है वहां पे काफी ज्यादा टोकन जो है आर्बिट्रम के अनलॉक होने वाले हैं। वेल, तब तक आर्बिट्रम का प्राइस कितना होता है, that will be a major factor जहां पे हम लोगों का ये decision of holding one lot of Arbitrum क्या वो सक्सेसफुल होता है या नहीं होता वो डिपेंड करेगा। But yes, Optimism on the other hand is growing. Optimism का all time high was four dollars and fifty seven cent जो इसने टच करा था जब ये मार्केट में लॉन्च हुआ था। यस, काफी बार ये हमें देखने को मिला at around one dollar and that was a time हम यहाँ पे डीसीए करते हुए चल रहे थे। आज के टाइम में हम होल्ड करके चल रहे हैं ऑप्टिमिज्म को बिकॉज एक अपसाइड डेफिनेटली यहाँ पे नजर आती है एंड एक अपसाइड जरूर नजर आती है जहां पे अच्छे से कॉम्पीट कर सकता है with Polygon Matic which is currently the number one layer two. यहाँ पे अगर हम अब दो Crypto की बात करें, दो ऐसे Crypto की जो लो कैप Crypto हैं, दो ऐसे Crypto की जिन्होंने काफी अच्छा प्रॉफिट अभी तक दिया, दो ऐसे Crypto की जिनको हम कवर भी कर चुके हैं प्रीवियसली एंड यस एक अच्छा खासा अपसाइड हम वहां पे देखते हैं। One is from the AI category. Pal AI के बारे में हम लोगों ने बात करी पहले भी। यहाँ पे अगर हम लास्ट वन मंथ का डेटा देखते हैं 73.58% अप। यहाँ पे अगर हम लास्ट वन ईयर का डेटा देखते हैं 2192% अप। श्योरली पाल एआई के बारे में काफी फड भी आपको देखने को मिलेगा। काफी लोग ये बोलते हैं कि यहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसी चीजें हैं जो उनको समझ में नहीं आ रही, be it regarding the token supply. But यहाँ पे अगर आप पाल के बारे में पढ़ते हो एंड काफी अलग अलग लोगों को भी सुनते हो, वहां पे सब लोग आज के टाइम में इस Crypto के बारे में बात करें। वन ऑफ द Crypto जो लॉन्च हुआ in the bear season, one of the crypto जिससे उम्मीद है कि काफी अच्छे रिटर्न देगा। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसके प्रीवियस ऑल टाइम हाई की तो वो आज के दिन ही बना है। पाल एआई का यहाँ पे जो बुल सीजन है वो अभी तक अवेटेड है। चलिए अगर आपने Crypto खरीदना है तो आपके पास ऑप्शन जो है वो थोड़े लिमिटेड यहाँ पे रहते हैं। या आप यूनिस्वैप से परचेज कर सकते हो, कॉइनएक्स से परचेज कर सकते हो या एचटीएक्स से। गेट डॉट आई ओ में अगर आपका पहले से अकाउंट है तो श्योरली वहां से भी आप परचेज कर सकते हो। वेल, एक और Crypto है जिसके बारे में हम लोगों ने प्रीवियसली बात करी which comes in layer one and ये इसका नाम है न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन जो कि बना in Cosmos ecosystem. Cosmos Atom की जो हमने वीडियो बनाई थी वहां पे हमने न्यूट्रॉन की स्पेसिफिकली बात करी थी। Yes, we got in late, हम लोग यहाँ पे लेट एंट्रेंट जरूर थे बिकॉज उससे पहले बात करें तो इसका प्राइस जो है वो थर्टी सेंट्स के आसपास काफी टाइम से चल रहा था। यहाँ पे हम लोगों ने एंट्री बनाई एट अराउंड एट्टी सेंट्स के आसपास एंड वहां से लेके अभी तक हम लोग ऑलमोस्ट डबल में हैं। But that does not mean कि न्यूट्रॉन का यहाँ पे एक ऑल टाइम हाई बन चुका है। वेल, न्यूट्रॉन में पोटेंशियल जरूर है, न्यूट्रॉन में पोटेंशियल जरूर है, बट ऐसे Crypto जिनके बारे में आपने कम सुना होता है श्योरली उसमें आपको ट्रस्ट भी थोड़ा कम होता है।
न्यूट्रॉन के बारे में आप और भी स्टडी कर सकते हो। वेल आई वुड से कि इसके बारे में आप अच्छे से स्टडी करना, बट येस साथ ही साथ आप लोगों ने डिसीजन लेना है। Do you want to invest in any of these cryptos? Because ये वो crypto जरूर हैं जिनके बारे में आज के टाइम में लोग कम बात कर रहे हैं। एंड यस डेफिनेटली आगे जाके एक पोटेंशियल जरूर रखते हैं for giving a massive return. Mid cap cryptos की बात करें तो श्योरली बहुत सारे यहाँ पे क्रिप्टोज और भी हैं, जहां पे हम देखते हैं सही को, जहां पे हम देखते हैं सुई को, जहां पे हम लोग बात करें रेंडर आता है, ग्राफ आता है, क्वांट आता है, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें ऑर्डिनल टोकन्स आते हैं, यहाँ पे और भी क्रिप्टोज आते हैं जिनकी तरफ आप देख सकते हो। डेफिनेटली एक अपसाइड यहाँ पे मिड कैप क्रिप्टोज में जरूर नजर आती है। एक इन्वेस्टर जो है वो इन्वेस्ट करते वक्त यहाँ पे अपनी रिसर्च जरूर करता है, that is what we want from you. अपनी रिसर्च जरूर करें, अपना पोर्टफोलियो जो है वो डाइवर्सिफाइड रखें। हमने भी डाइवर्सिफिकेशन इसलिए कर रखी है because not every time all of your cryptos will be in green. कुछ ग्रीन में होंगे, कुछ रेड में होंगे। डेफिनेटली लोग यहाँ पे बात करते हैं उन क्रिप्टोज को लेके जो ग्रीन में है, but then when you are managing your portfolio you need to make a balance. आपका बैलेंस जो है वो ग्रीन की तरफ ज्यादा होना चाहिए than the red, and that is how you will make profit in the cryptocurrency market. Well, market में अभी भी अपसाइड है, मार्केट में अभी भी आप लोग लेट नहीं हुए हो, बट श्योरली आप लोग धीरे धीरे वो मौका छोड़ते जा रहे हो जहां पे आप लोग मैसिव रिटर्न्स की बात करते हैं। ऑन द अदर हैंड वो लोग जिन्होंने 2022 में यहाँ पे परचेजेस करे, those people are actually happy to see the market pumping. Those people are actually happy and confident on their investments, जहां पे उन लोगों का पोर्टफोलियो डेफिनेटली पॉजिटिव में होगा। एंड श्योरली एक अपसाइड भी वो लोग देखते हैं जहां पे अब उनका माइंड जो है वो एकदम क्लियर है कि बिटकॉइन जो है वो फिफ्टीन थाउजेंड डॉलर्स तो वापस नहीं जाता, थोड़ी बहुत करेक्शन जो है वो हमेशा आती है। ये सारी चीजें आप उन लोगों को पता है, but as a new investor be prepared for it. Market में वॉलेटिलिटी हमेशा रहेगी, उस वॉलेटिलिटी से आपने डरना नहीं है बल्कि उसका फायदा उठाना है। अब वो फायदा आप कैसे उठा सकते हो, that is for you to take the call. आज के लिए गाइज इतना ही रखते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अब वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.